Welcome back to our channel simply studies with Chealsha. तो देखो, हमने कंप्यूटर बेसिक कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। उसके साथ साथ हमने कुछ प्रैक्टिस सेट के क्वेश्चंस भी किए थे। जीयूआई बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम भी हमने कंप्लीट कर लिया है एंड मैंने आपको जीयूआई बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम के प्रैक्टिस सेट का एक लिंक प्रोवाइड करवाया था, तो उनको देख लेना, वो क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट रहेंगे, ठीक है। एंड जो क्वेश्चंस अभी डिस्कस किए थे हमने, उनकी लैंग्वेज इंग्लिश में थी, तो मैंने आपको बताया था कि भाई हिंदी लैंग्वेज में कुछ क्वेश्चंस, 50 क्वेश्चंस को डिस्कस किया गया है। देखो, कंप्यूटर में क्वेश्चंस बहुत सारे बनते हैं, लेकिन उनमें से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए कौन से हैं उनकी हम यहाँ पे बात करते हैं, ठीक है। अगर वैसे मैं बात करूँ कंप्यूटर बेसिक की तो बहुत क्वेश्चन बनते हैं कि भाई ये कंप्यूटर कब आया, ये कंप्यूटर कब आया, ऐसे टाइप के, ये कौन सी जनरेशन का कंप्यूटर, एकदम डिटेलिंग में अगर हम पूछे। लेकिन वो क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट किन के लिए है, जो जन आपका एक स्पेसिफिक कंप्यूटर समझते हैं, कंप्यूटर उनका सब्जेक्ट है, उनके लिए है वो, ठीक है। आपका क्या है, जनरल कंप्यूटर है, तो जनरल कंप्यूटर में वो जनरल कंप्यूटर के अकॉर्डिंग ही क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है। आपको ना तो इतनी डेप्थ में डालेगा कि भाई एकदम टटोल के लाना है कि भाई हाँ इसको तो एकदम अच्छे से आता है, नहीं, आपको एक नॉलेज होनी चाहिए, सिर्फ वही टेस्ट की जाती है, उसी के बेसिस पे आपके क्वेश्चंस डिसाइड होते हैं, ठीक है। तो वो क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है जो हिंदी लैंग्वेज में एंड जो इंग्लिश लैंग्वेज में बार बार पूछे जाने वाले वो क्वेश्चंस है, तो उन हंड्रेड क्वेश्चंस को देख लेना। एंड इसी के साथ एक कंप्यूटर पीजीटी की जब मैं प्रिपरेशन करवा रही थी तो मैंने 400 प्लस का एक रिवीजन क्लास दी थी, उसको ज़रूर देख लेना। उसके अंदर आपके जितने भी अभी तक मैंने एमएस ऑफिस के क्वेश्चन करवाए हैं मेरे चैनल पे, जितने भी अभी तक एमएस ऑफिस के आपके जो क्वेश्चंस हैं, चाहे वो हिंदी लैंग्वेज में हो या इंग्लिश लैंग्वेज में हो, उसके अलावा ऑपरेटिंग सिस्टम के question Hindi language plus English language, ठीक है, दो सभी मिला के वो एक रिवीजन क्लास तैयार की गई थी, तो एक बार उसको देख लेना, वो 400 क्वेश्चंस आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे, ठीक है। जब आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, मैं अपनी पूरी अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रही हूँ कि आपका सिलेबस मैं जल्दी से जल्दी कंप्लीट करवा दूँ, जिससे कि आपको काफ़ी टाइम मिल जाए प्रैक्टिस करने के लिए। तो जैसे ही आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, हम कुछ और क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे एंड बाद में आपको एक पूरी रिवीजन क्लास का अगर हमें टाइम मिला तो हम एक पूरी मैराथन टाइप क्लास भी ज़रूर करेंगे, लेकिन मैराथन टाइप क्लास का वेट मत करना क्योंकि वो काफ़ी लास्ट में मिलती है, उससे पहले आपकी काफ़ी सारी प्रिपरेशन हो चुकी रहेगी, ठीक है। तो इसीलिए साथ साथ अपने यहाँ पे टॉपिक देखते रहना। अगर आपके माइंड में ये बात है कि भाई पेपर पोस्टपोन हो सकता है तो इसको निकाल दो, पेपर कभी भी हो आपको अपनी तरफ से क्या रहना चाहिए, पूरी तरह से प्रिपेयर रहना चाहिए, ठीक है। चलिए अब स्टार्ट करें, काफ़ी बातें हो गई। नेटवर्क से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। टॉपिक है आज का हमारा इंटरनेट। तो इंटरनेट को समझने से पहले आपको क्या समझ में आना चाहिए कि नेटवर्क क्या होता है। छोटी छोटी बातें हैं समझने को, तो आप एक से एक लाइन आपके सामने लिखी हुई है, इसको माइंड में बैठा लो, ठीक है, हो जाएगा, लेकिन आपको समझ में भी आना चाहिए। तो देखो, आप अपने आप से ही लो, आप इंडिविजुअली क्या कर रहे हो, अपने एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो, वो क्या कहलाती है, आपकी सेल्फ स्टडी कहलाती है। अगर आपने अपने एक फ्रेंड के साथ मिलकर स्टडीज करनी स्टार्ट कर दी तो ये क्या हो गई, आपकी ग्रुप स्टडी हो गई। आप दोनों का क्या बन गया, एक नेटवर्क बन गया। जो Notes आपके पास है वो आप इसके साथ शेयर करोगे, जो एक्स्ट्रा चीज़ है इसके पास है वो आपके साथ शेयर करेगा। इस तरह से आप क्या करोगे, मिलजुल के अपना काम करोगे, है ना, सारी बातें एक दूसरे के साथ शेयर करोगे। तो ये क्या है, एक नेटवर्क है। एंड इस नेटवर्क को बनाने के लिए कितने पर्सन्स की रिक्वायरमेंट हुई, तो मिनिमम दो पर्सन की हमें रिक्वायरमेंट हुई। दो से ज़्यादा तीन, चार, पाँच कितने भी इसके अंदर ऐड हो सकते हैं। एंड यहाँ पे आप कम्युनिकेट कैसे कर रहे हो भाई, आप फ़ोन से भी कम्युनिकेट कर सकते हो या फिर जाके भी बात कर सकते हो, है ना। तो ये क्या हो गया, आपका कम्युनिकेशन का मेथड हो गया। उसी तरह से अगर हम कंप्यूटर की टर्म में बात करें तो अगर आपने एक से ज़्यादा कंप्यूटर या फिर मैं कहूँ कि दो या दो से ज़्यादा कंप्यूटर को एक साथ जोड़ दिया तो ये क्या बन गया, आपका नेटवर्क बन गया, ठीक है। एंड ये नेटवर्क बनाने के लिए आपको क्या चाहिए, आपको एक मीडियम चाहिए जिसके थ्रू आप उनको कनेक्ट कर पा रहे हो। अब ये मीडियम या तो कोई केबल हो सकती है जिसे हम वायर कहते हैं, या फिर आप वाईफाई का यूज कर सकते हो जिसे हम वायरलेस कहते हैं, ठीक है। तो या तो एक वायर के थ्रू या फिर वायरलेस के थ्रू आप डेटा यहाँ पे शेयर कर सकते हो। अब ये जो नेटवर्क यहाँ पे बनाया है ना, ये स्पेशली क्यों बनाया गया है, तो देखो स्पेशली आपका ये नेटवर्क बनाया जाता है रिसोर्सेज को शेयर करने के लिए। अब ये रिसोर्स क्या होते हैं, रिसोर्स मतलब कि भाई आपके पास प्रिंटर है, इस एक कंप्यूटर के साथ प्रिंटर जुड़ा हुआ है, बाकियों के साथ नहीं है, तो लेकिन ये एक नेटवर्क में जुड़े हुए हैं, तो ये भी यहाँ से प्रिंट ले सकता है, ये भी इस प्रिंटर से प्रिंट ले सकता है एंड ये भी इस प्रिंटर से प्रिंट ले सकता है, ठीक है। कॉलेज में जाते हो, कॉलेज लैब में एक प्रिंटर होता है और इतने सारे कंप्यूटर होते हैं, आप किसी भी कंप्यूटर से कमांड दो वो प्रिंटर प्रिंट आउट निकाल के देता है। क्यों? क्योंकि वो एक नेटवर्क में कनेक्ट है, ठीक है। समझ में आया? एक नेटवर्क में जितने भी डिवाइसेस है उनको क्या कहते हैं हम, नोड बोलते हैं। मतलब ये node one, node two, node three, node four, ठीक है। तो ये क्या हो गया, आपका नेटवर्क हो गया। नेटवर्क का एग्जाम्पल क्या है आपका, इंटरनेट है। समझ में आया इतना हमें कि नेटवर्क क्या होता है। ये आपका यहाँ पे इंग्लिश में लिखा हुआ है, ठीक है, रीडिंग ले लेना। अब चलिए बात करेंगे किसकी, history of network, जहां से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो history of network की जब बात करते हैं, नेटवर्क के इतिहास की जब बात करते हैं, तो जो नाम सामने आता है वो है आपका अर्पा नेट का। अर्पा नेट के बारे में हर बात इंपॉर्टेंट है। इसकी फुल फॉर्म क्या होती है, ये कब आया, किसने बनाया, ठीक है, कहाँ की कंपनी थी, क्या करती थी, तो ये सारी बातें इसके बारे में इंपॉर्टेंट है। कोई भी पॉइंट एग्जाम में पूछ सकता है। अर्पा नेट काफी इंपॉर्टेंट आपकी टर्म है, ठीक है। अगर इंटरनेट दिया है तो अर्पा नेट से क्वेश्चन आता ही है। चलिए देखो अब अर्पा नेट क्या होता है। सबसे पहली बात, अगर हमसे पूछा जाए कि दुनिया का पहला नेटवर्क कौन सा था, अर्पानेट था। इंटरनेट की शुरुआत किससे हुई? अर्पानेट से हुई। अर्पानेट आया, उसी के बाद इंटरनेट क्या हुआ, इंटरनेट की नींव पड़ी। अर्पानेट के बाद ही क्या हुआ, अर्पानेट ही आगे चल के क्या बना था, इंटरनेट बना था, ठीक है। अर्पानेट की फुल फॉर्म क्या होती है, तो यहाँ देखो advance research project agency network. Full form important है, क्या होती है? Advanced research project agency net से हो गया नेटवर्क, ठीक है। किस कंपनी ने बनाया था भाई? तो अरपा कंपनी ने बनाया था। तो अरपा की फुल फॉर्म क्या होती है? Advance research project agency. अब ये कंपनी कहाँ की थी? तो ये कंपनी अमेरिका की थी। कब बनाया था? तो 1968 में बनाया था, ठीक है। और किस के लिए बनाया गया था, इसका एम क्या था? तो अर्पानेट स्टार्टिंग में जब बनाया गया था तो ये डिफेंस के डिपार्टमेंट के लिए बनाया गया था। किसके लिए बनाया गया था? डिफेंस डिपार्टमेंट के लिए, ठीक है। केवल डिफेंस डिपार्टमेंट में ही क्या होता था, नेट यूज होता था, बाहर पब्लिकली नहीं होता था। फिर बाद में क्या हुआ कि डिफेंस डिपार्टमेंट से जितने और बाकी के कुछ एजुकेशन के डिपार्टमेंट या कुछ और डिपार्टमेंट अगर डिफेंस डिपार्टमेंट से कांटेक्ट में है तो वे भी क्या कर पा रहे थे, अर्पानेट का यूज कर पा रहे थे। अभी भी अर्पानेट पब्लिकली अवेलेबल नहीं था, ठीक है। तो किसके लिए आया था भाई? स्टार्टिंग में डिफेंस डिपार्टमेंट के लिए आया था। और अगर आपको यहाँ पे अरपा ना मिलके डी अरपा दे दे तो इसकी फुल फॉर्म क्या हो जाएगी? Defence advance research project agency, ठीक है। समझ में आया अर्पानेट के बारे में, ये सारी बातें क्या है, इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे देखते हैं अब हम यहाँ पे। अब देखो अर्पानेट से पहले कौन सा नेटवर्क था? तो अर्पानेट से पहले आपका टेलीफोन नेटवर्क था, जिसे आप लैंडलाइन कहते हो, ठीक है। लैंडलाइन तब वहां पे था। लैंडलाइन उस टाइम पे काफी महंगे थे, ठीक है। और लैंडलाइन का सबसे बड़ा ड्रॉबैक क्या होता है कि भाई अगर किसी भी एक लाइन में कहीं से भी कोई गड़बड़ हो गई, कोई कट हो गया, किसी भी स्विच में कुछ भी हो गया, तो पूरी कन्वर्जेशन क्या हो जाती है आपकी, खत्म हो जाती है, ठीक है।
अब यहाँ देखो अर्पानेट आ गया भाई, और मैंने आपको बताया कि पब्लिकली अवेलेबल नहीं था, तो और वो दूसरा क्या था आपका, काफी कॉस्टली भी था, क्योंकि अगर उस अर्पानेट के थ्रू हम पब्लिकली उसको अवेलेबल करवा देते तो वो क्या हो जाता, और भी ज़्यादा कॉस्टली हो जाता। इसीलिए और भी काफ़ी ड्रॉबैक के चलते 1990 में अर्पानेट को क्या कर दिया गया, पूरी तरह से बंद कर दिया गया। फिर इसके बाद क्या आया आपका, एनएसएफ नेट आया, नेशनल साइंस फाउंडेशन Network, ठीक है। लेकिन एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट क्या है आपका, सिर्फ अर्पानेट है, तो केवल हम उसी को यहाँ पे डिस्कस करेंगे, ठीक है। अब यहाँ देखो, किसी को इंग्लिश के लिए रीडिंग लेनी है तो वो इसका एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए। हो गया। क्लास अच्छी लगी तो जरूर शेयर करना, ठीक है। कमेंट करके बता सकते हो कि आपको क्लास कैसी लगी, उसके अलावा कोई डाउट है तो वो भी आप बता सकते हो। अब चलिए बात करेंगे भाई, नेटवर्क समझ में आ गया क्या होता है, कहाँ से स्टार्ट हुआ, सब कुछ समझ में आ गया, ठीक है। अब चलिए आ गए हम इंटरनेट पे। इंटरनेट क्या होता है, तो इंटरनेट हमने देखा नेटवर्क का सबसे अच्छा एग्जाम्पल क्या है आपका, इंटरनेट है। इंटरनेट क्या होता है, नेटवर्कों का एक नेटवर्क है, ठीक है। मतलब बहुत सारे नेटवर्क, जैसे यहाँ पे देखो ये एक नेटवर्क है, इसके अंदर कुछ कंप्यूटर्स कनेक्ट है, तो ये क्या हो गया आपका, एक नेटवर्क है। फिर ये क्या है आपका, एक दूसरा नेटवर्क है। इस तरह से बहुत सारे नेटवर्क है कहीं कहीं पर, एंड वो सारे नेटवर्क क्या है, एक दूसरे से कनेक्टेड है। तो ये क्या बन गया आपका, नेटवर्क का नेटवर्क बन गया। एंड इसी को क्या कहते हैं हम, इंटरनेट कहते हैं। इंटरनेट की सबसे सिंपल सी डेफिनेशन जो एग्जाम में पूछी जाती है वो है आपकी नेटवर्क ऑफ नेटवर्क्स, ठीक है। जो इंटरनेट है आपका वो पूरे वर्ल्ड में है, मतलब कि वो आपका world wide interconnected network of computers, ठीक है। एंड इंटरनेट के थ्रू आप कोई भी इंफॉर्मेशन, कोई भी डेटा पूरे वर्ल्ड में कहीं से भी एक्सेस कर सकते हो। तो ये क्या है भाई, इंटरनेट है। इससे ज्यादा डिटेलिंग में नहीं पूछेगा, ओके। चलिए अब आगे बात करेंगे। यहाँ देखो ये क्या है आपका इंटरनेट। इंटरनेट से कंप्यूटर भी कनेक्ट है, इंटरनेट से आप ईमेल कर सकते हो, इंटरनेट से आप कोई वॉइस कॉल, यूट्यूब वगैरह आ, कोई भी इंफॉर्मेशन सर्च कर सकते हो, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, चैट, मतलब कि इतने सारे काम आप क्या कर पा रहे हो, इंटरनेट से कर पाते हो, ठीक है। अब हम बात करेंगे इंटरनेट के कैरेक्टरिस्टिक्स की, बताने की रिक्वायरमेंट नहीं है, आप सभी क्या कर रहे हो, इंटरनेट की विशेषताओं को जानते हो। एंड अभी आप क्या कर रहे हो, जिस तरह से हम एक दूसरे से बात कर पा रहे हैं, आप समझ पा रहे हो मेरी बातें, एंड मैं अपनी अपनी नॉलेज आपके साथ शेयर कर पा रही हूँ, ये सब किसकी वजह से हो रहा है, इंटरनेट की वजह से। अदरवाइज आप कहीं पर हो, मैं कहीं पर हूँ, है ना। तो ये क्या है, हमारी इंटरनेट के थ्रू ही हम क्या कर पा रहे हैं, एक दूसरे से कॉन्टैक्ट कर पा रहे हैं। तो ये इंटरनेट का क्या है, यूज भी है और उसकी विशेषता भी है। दुनिया के किसी भी व्यक्ति से आप संपर्क बना सकते हो, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन कर सकते हो, बिजनेस को बढ़ा सकते हो, एजुकेशन में हेल्प करता है, या फिर इलेक्ट्रॉनिक रूप से ईमेल भेज सकते हो, कोई भी कहीं भी कभी भी इस्तेमाल कर सकता है। एंड किसी भी इंफॉर्मेशन को कुछ ही मिनट कुछ ही सेकंड में आप सर्च कर सकते हो। इसके अलावा और भी बहुत सारी विशेषताएं हैं, ठीक है। ऐसा कोई सेक्टर नहीं है आज की डेट में जो इंटरनेट का यूज ना करता हो, फिर चाहे वो बैंकिंग की बात कर लो, एजुकेशन की बात करो, बिजनेस, आपकी हॉस्पिटल है, आपके रिसर्च डिपार्टमेंट है, या फिर टूरिज्म है, मतलब कि हर एक डिपार्टमेंट क्या करता है, इंटरनेट का यूज करता है, ठीक है। चलिए इतना हो जाएगा। अब इंटरनेट के बारे में कुछ पॉइंट्स को डिस्कस कर लेते हैं जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ देखो, सबसे पहला देखो, वैसे ये क्वेश्चन नहीं आएगा कि इंटरनेट का हिंदी में नाम क्या है, अंतर्जाल होता है। इंटरनेट का पुराना नाम क्या है, ये आ सकता है ARPANET and interneting project, advance research project agency network. Internet का जन्म कब हुआ था? अर्पानेट 1968 में आया था, लेकिन हम मानते हैं कि इंटरनेट का जन्म 1969 में आया था, ठीक है। तो 1968 भी आ सकता है, 1969 भी आ सकता है। इसे defence advance research project agency द्वारा बनाया गया था। इंटरनेट की फुल फॉर्म होती है आपकी इंटरकनेक्टेड Network. इंटरनेट की शुरुआत या इंटरनेट का बर्थडे कब मनाया जाता है? 1 जनवरी 1983। इंटरनेट के खोजकर्ता कौन है? World wide Vint Gray Cerf. Important नाम रहेगा, आपको पता होना चाहिए, वर्ल्ड वाइड भी और इंडिया के भी। तो अगर आपसे पूछा जाए वर्ल्ड वाइड इंटरनेट के पिता कौन है, तो विंट ग्रे सर्फ है। एंड सेकंड नाम इसमें बॉब का है। भारत में इंटरनेट का जनक कौन है भाई? ब्रिजेंद्र के सिंघल है। भारत में इंटरनेट कब शुरू हुआ था, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। देखो, भारत में इंटरनेट शुरू हुआ था 14 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे को, ठीक है। लेकिन अगर क्वेश्चन में आपको 14 अगस्त भी मिले और 15 अगस्त भी मिले, ठीक है, अब क्वेश्चन को ध्यान से समझना। अगर क्वेश्चन आए कि इंटरनेट कब शुरू हुआ था भारत में, तो 14 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे, और अगर वो पूछे कि पब्लिकली इंटरनेट कब शुरू हुआ था, तो 15 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे, क्योंकि 14 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे को वो पूरी तरह से पब्लिक नहीं हुआ था। जो पब्लिक है, आम लोग है, वो उसको यूज नहीं कर सकते थे। एक दिन बाद 15 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे से वो क्या हुआ था, पब्लिकली सार्वजनिक तौर पर अवेलेबल हुआ था, ठीक है। दोनों डेट का ध्यान रखना। अगर एग्जाम में दोनों डेट है तो क्वेश्चन ध्यान से पढ़ना, और अगर एक ही डेट है तो कोई टेंशन वाली बात है ही नहीं। नेक्स्ट यहाँ पे देखिए, भारत में पहली बार इंटरनेट किस कंपनी ने शुरू किया? तो वीएसएनएल कंपनी ने शुरू किया था, विदेश संचार निगम लिमिटेड। जैसे अभी क्या है आपकी बीएसएनएल है, भारत संचार निगम लिमिटेड। भारत में पहली बार इंटरनेट किस कंपनी ने शुरू किया था? वीएसएनएल ने।
विदेश संचार निगम लिमिटेड, ठीक है। इंटरनेट का छोटा शब्द क्या है भाई? हम नेट बोल देते हैं। इंटरनेट का ऐसा कोई मालिक नहीं है, ठीक है। इंटरनेट क्या है? आपकी एक सर्विस है। इंटरनेट की पहली वेबसाइट कौन सी थी? इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो इंटरनेट की फर्स्ट वेबसाइट का नाम है आपका W W W, world wide web, ठीक है। ये आपका इंग्लिश में लिखा हुआ है, एक बार देख लो, पॉज कर लो वीडियो को और स्क्रीनशॉट ले लो। चलिए अब हम किसकी बात करेंगे भाई कि ये वर्ल्ड वाइड वेब क्या होता है। तो देखो डब्ल्यू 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 पूरा नाम है इसका वर्ल्ड वाइड वेब, और ये इंटरनेट की पहली वेबसाइट है। इसे शॉर्ट फॉर्म में डब्ल्यू थ्री या वेब के नाम से भी जाना जाता है। आविष्कार किसने किया था? इसका आविष्कार किया था टिम बर्नर ली ने 1989 में। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से दोनों चीजें इंपॉर्टेंट है कि आविष्कार कब किया था और कब किया, आ, किसने किया था। तो वर्ल्ड वाइड वेब का आविष्कार टिम बर्नर ली ने किया था, 1989 में किया था, ठीक है। तो वर्ल्ड वाइड वेब के जनक कौन हो गए? टिम बर्नर ली हो गए। आप इस तरह से मान लो कि इंटरनेट में ना लगभग सारी सब जो मो-, अ, काफी इंपॉर्टेंट चीजें है ना, वर्ल्ड वाइड वेब हो गया, यूआरएल हो गया, एचटीएमएल हो गया, काफी हद तक आपके नाम टिम बर्नर ली के ही आते हैं। तो अगर आपको याद नहीं है ना, तो आप अगर एक मैं कहूँ कि तुक्का मारना चाहते हो तो टिम बर्नर ली के ऊपर लगाना, ठीक है, अगर आपको याद नहीं है तो। अदरवाइज मैं आपको बता रही हूँ वर्ल्ड वाइड वेब के जनक कौन है? टिम बर्नर ली है। कब किया था? 1989 में किया था। वर्ल्ड वाइड वेब क्या है भाई? एक सर्विस है, ठीक है। इसका यूज किस लिए किया जाता है? तो वर्ल्ड वाइड वेब का यूज किया जाता है इंटरनेट पे जितनी भी इंफॉर्मेशन स्टोर है उनको एक्सेस करने के लिए, ठीक है। इंटरनेट क्या होता है? नेटवर्क का, नेटवर्क ऑफ नेटवर्क है। एंड वर्ल्ड वाइड वेब क्या है? एक सर्विस है जिसकी हेल्प से इंटरनेट पे जो भी डेटा है, जो भी रिसोर्सेज है, उसको हम यूज कर सकते हैं, ठीक है। वर्ल्ड वाइड वेब और इंटरनेट दो अलग-अलग चीजें हैं। वर्ल्ड वाइड वेब इंटरनेट का क्या है? एक हिस्सा है, ठीक है। इसका इस्तेमाल इंटरनेट पर जानकारी को शेयर करने के लिए किया जाता है। इस तकनीक का उपयोग करके यूजर दुनिया के किसी भी कोने से वेबसाइट में मौजूद जानकारी को एक्सेस कर सकता है एंड ये फ्रीली इसका यूज कर सकता है। सभी डिवाइसेस में चलती है, ठीक है। तो ये क्या हो गया आपका वर्ल्ड वाइड वेब हो गया, ओके। अब चलिए बात कर लेते हैं कि इंटरनेट और वर्ल्ड वाइड वेब के बीच में क्या डिफरेंस है।
उससे पहले वर्ल्ड वाइड वेब की विशेषताएं हैं यहाँ पे, एक बार ये देख लीजिए। फर्स्ट है आपका क्रॉस प्लेटफॉर्म। क्रॉस प्लेटफॉर्म का मतलब होता है कि भाई ये सभी डिवाइसेस पे और ऑपरेटिंग सिस्टम पे चल सकती है। ओपन सोर्स मैंने आपको पहले भी बताया था, ओपन सोर्स का मतलब क्या होता है, जो सॉफ्टवेयर आपको फ्रीली अवेलेबल हो जाए, जो सर्विस आपको फ्रीली अवेलेबल हो जाए, वो क्या होती है आपकी ओपन सोर्स होती है। डिस्ट्रीब्यूटेड का मतलब क्या होता है, ये भी मैंने आपको बताया था जब मैं आपको ऑपरेटिंग सिस्टम करवा रही थी, डिस्ट्रीब्यूटेड ऑपरेटिंग सिस्टम याद है ना। तो डिस्ट्रीब्यूटेड का मतलब होता है कि यहाँ पे आपकी जो वर्ल्ड वाइड वेब का इस्तेमाल क्या है आपका एक समय में बहुत सारे लोग कर सकते हैं, तो मतलब कि वो लोग क्या है आपके डिस्ट्रीब्यूट है। हाइपर टेक्स्ट इंपॉर्टेंट है। हाइपर टेक्स्ट का मतलब होता है कि आप किसी एक टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करो और आपका दूसरा पेज ओपन हो जाए, उसे क्या कहते हैं हम, हाइपर टेक्स्ट कहते हैं। और जो वर्ल्ड वाइड वेब है वो इन्हीं हाइपर टेक्स्ट डॉक्यूमेंट की क्या है, एक कलेक्शन है, ठीक है। वर्ल्ड वाइड वेब क्या है एक्चुअली में, इन्हीं hyper link hyper text document की कलेक्शन होती है, ठीक है। उसके अलावा डायनामिक है, मतलब कि ऐसा नहीं है कि एक बार आपको जो इंफॉर्मेशन शो हो रही है वो अपडेट नहीं होगी, अगर उसमें अपडेशन की रिक्वायरमेंट है तो वो टाइम टू टाइम अपडेट होती रहेगी। Not mandatory, इसका मतलब क्या होता है कि देखो मैं क्या लिखती हूँ, जनरली हम क्या लिखते हैं गूगल डॉट कॉम, सिंपली आप क्या लिखते हो गूगल डॉट कॉम, लेकिन इसका पूरा नेम क्या होता है, इसका पूरा नेम होता है W W W dot Google dot com. यहाँ पे आपने ये डब्ल्यू थ्री नहीं लगाया फिर भी आपका काम हो गया, तो इसका मतलब क्या हुआ, ये बाय डिफॉल्ट अपने आप ही मान लेता है कि भाई डब्ल्यू थ्री है, तो डब्ल्यू थ्री क्या है यहाँ पे कंपल्सरी नहीं है यूज करना, not mandatory, ठीक है, समझ में आ गया। चलिए आगे अब डिफरेंस की बात कर लेते हैं। ये क्या है आपका भाई वर्ल्ड वाइड वेब क्या है, अभी मैंने आपको बताया कि भाई कलेक्शन ऑफ हाइपरलिंक्ड डॉक्यूमेंट्स या हाइपर टेक्स्ट डॉक्यूमेंट्स, और ये हाइपर टेक्स्ट डॉक्यूमेंट को मिला के क्या बनती है, एक वेबसाइट बनती है, और ऐसी बहुत सारी वेबसाइटों को मिला के क्या बनती है, वर्ल्ड वाइड वेब बनती है। वेबसाइट क्या होती है नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो वर्ल्ड वाइड वेब क्या है, वेबसाइट का कलेक्शन है, एंड Network Internet क्या है आपका, नेटवर्क ऑफ नेटवर्क्स है। वर्ल्ड वाइड वेब एक सर्विस है, ये एक इंफ्रास्ट्रक्चर है। जो वर्ल्ड वाइड वेब है वो आपकी हार्डवेयर पे डिपेंड करती है एंड ये आपका सॉफ्टवेयर पे डिपेंड करता है। इसे 1989 में विकसित किया गया था, इसे 1960 में अप्रोक्सीमेटली 1960 का आपका जो एक एग्जैक्ट ईयर यहाँ पे नहीं है तो उसी टाइम पे इसको विकसित किया गया था, 1968, 1969, ठीक है।
World wide web internet का सबसेट है, ये सुपर सेट है। और वर्ल्ड वाइड वेब को शुरुआत में एनएसएफ नेट के नाम से जाना जाता था, इसे अर्पा नेट के नाम से जाना जाता था। ये एचटीटीपी का प्रयोग करता है, ठीक है। फुल फॉर्म क्या रहेगी? हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। और ये आईपी एड्रेस का प्रयोग करता है। इन दोनों के बारे में भी मैं आपको आगे आने वाली क्लासेस में बताऊंगी थोड़ा थोड़ा, ठीक है। अब चलिए आगे देखें, ये आपका इंग्लिश में है, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। अब चलिए बात करते हैं वर्ल्ड वाइड वेब के कंपोनेंट्स की। क्या क्या कंपोनेंट्स होते हैं यहाँ पे? तो एक है आपका यूआरएल, सेकंड है आपका एचटीएमएल, थर्ड है आपका HTTP, uniform resource locator, hyper text markup language, hyper text transfer protocol. आगे आने वाली क्लासेस में इनके बारे में डिस्कस करेंगे। आज के लिए इतना ही। क्लास अच्छी लगी तो शेयर करना। Thank you.